नमस्कार, मेरा नाम नम्रता शुक्ला है। आपकी कक्षा तीन, विषय हिंदी, पाठ चार, उप विषय है सुल्तान का संदूक। आपकी पुस्तक का नाम है वाटिका भाग थ्री, जो आज आप पढ़ रहे हैं। आपका पाठ चार है, जिसका नाम है सुल्तान का संदूक। आइए चैप्टर की रीडिंग शुरू करते हैं। बच्चों, इस पाठ में बताया गया है, इसका लर्निंग आउटकम है, अमीर सब बनना चाहते हैं, कोई और औरों से धोखों, धोखे में रखकर, कोई दूसरों को डराकर, कोई किसी की कमज़ोरी का लाभ उठाकर, तो कोई अपनी बुद्धिमानी से। इस चैप्टर में बताया गया है कि सभी लोग अमीर बनना चाहते हैं, कोई और लोगों को धोखा देकर यानी धोखे से अमीर बनना चाहता है, कोई दूसरों को डराकर अमीर बनना चाहता है, कोई किसी की कमज़ोरी या परेशानी का लाभ उठाकर, तो कोई अपनी मेहनत से, बुद्धिमानी से अमीर बनना चाहता है। तो सबसे बढ़िया ऑप्शन कौन सा है अमीर बनने का? अपनी बुद्धिमानी से हमें अमीर बनना चाहिए। पढ़िए। रज्जाक एक लुटेरा था, उसके द्वारा की गई लूटपाट की खबरें सुल्तान तक भी पहुँचती रहती थी। लुटेरा किसे कहते हैं? जो लूटपाट करता है, चोरी डकैती डालता है। खबरें यानी सूचना सुल्तान तक भी पहुँचती रहती थी, सुल्तान यानी राजा तक। सुल्तान ने ऐलान किया था कि जो भी रज्जाक को पकड़वाने में सहायता करेगा उसे सौ सोने की मोहरें इनाम में दी जाएंगी। ऐलान यानी इसका ढिंढोरा पिटवाया था, है ना, कि जो रज्जाक यानी उस लुटेरे को पकड़वाने में सहायता करेगा उसे सौ सौ सोने की मोहरें इनाम में दी जाएंगी। लोग उसे पहचानते तो थे, पर कोई भी उसके डर से सुल्तान तक उसकी खबर नहीं पहुंचाता था। एक दिन रज्जाक लूट के इरादे से एक गांव में आया। उसी गांव में एक भोला भाला और ईमानदार व्यक्ति अमीन भी रहता था। अमीन की इच्छा थी कि उसकी अपनी ज़मीन हो जिस पर वह खेती करे। एक दिन जो लुटेरा था, रज्जाक था, जो चोर था, वह लूट के इरादे से एक गांव में आया था, है ना। उसी गांव में एक भोला भाला और ईमानदार व्यक्ति अमीन भी रहता है था, जो मेहनती था, अपनी मेहनत से आगे बढ़ना चाहता था। अमीन की इच्छा थी कि उसकी अपनी ज़मीन हो जिस पर वह खेती करे। उसकी कोई अपनी ज़मीन नहीं थी, परंतु वह यह चाहता था कि वह ऐसा कौन सा मेहनत से काम करे जिससे उसकी अपनी ज़मीन हो और वह खेती कर सके।
एक बार फिर से देखेंगे, रज्जाक एक लुटेरा था। उसके द्वारा की गई लूटपाट की खबरें सुलान, सुल्तान तक भी पहुँचती रहती थीं। सुल्तान ने ऐलान किया था कि जो भी रज्जाक को पकड़वाने में सहायता करेगा, उसे सौ सोने की मोहरें इनाम में दी जाएँगी। लोग उसे पहचानते पहचानते तो थे, पर कोई भी उसके डर से सुल्तान तक उसकी खबर नहीं पहुंचाता था। एक दिन रज्जाक लूट के इरादे से एक गाँव में आया। उसी गाँव में एक भोला भाला और ईमानदार व्यक्ति अमीन भी रहता था। अमीन की इच्छा थी कि वह उसकी अपनी ज़मीन हो जिस पर वह खेती कर सके। वह चाहता था कि किसी तरह उसे सोने की सौ मोहरें मिल जाएँ, जिससे उसकी उसकी किसान बनने की अभिलाषा पूरी हो जाए। अभिलाषा किसे कहते हैं? इच्छा। अचानक अमीन अमीन की नज़र रज्जाक पर पड़ी। रज्जाक को पहचानते ही उसे पकड़वाने का अमीन को एक उपाय सूझा। रज्जाक किसका नाम था? चोर चोर का, जो डकैत था, चोरी करता था। वह ऊँची आवाज़ में अपनी पत्नी से झगड़ा करने लगा। झगड़ा करने लगा यानी लड़ने लगा। उसका चिल्लाना सुनकर कुछ गाँव वाले उसकी झोपड़ी के सामने इकट्ठे हो गए और अमीन और उसकी पत्नी को झगड़ते झगड़ते बाहर आ आ गए। अमीन और उसकी पत्नी झगड़ते झगड़ते बाहर आ गए। लोगों को देखकर अमीन ऊँची आवाज़ में बोला, मेरी पत्नी को तो देखो, यह कितनी नासमझ है। इसके पिता ने एक संदूक भेजा है, उस पर ताला जड़ा है। उन्होंने खबर भेजी है कि अगर यह मैं सं मैं यह संदूक सुल्तान के पास ले जाऊँ तो सुल्तान मुझे सोने की सौ मोहरें देंगे। लेकिन मेरी पत्नी है कि मुझे यह संदूक सुल्तान के पास ले जाने नहीं देती है। अमीन की पत्नी भी सबको सुनाते हुए बोली, मैं नासमझ नहीं हूँ, बल्कि मेरे पिता और पति नासमझ हैं। नासमझ किसे कहते हैं? जिसे समझ नहीं होती, सीधा साधा व्यक्ति। संदूक में केवल कागज़ का एक टुकड़ा है। भला आप लोग ही बताइए, कागज़ के एक टुकड़े के बदले में कोई सुल्तान सोने की मोहरें देगा? किसने कहा यह? सुल्तान की पत्नी ने। मैं अपने पति का सबके सामने मजाक बनते नहीं देख सकती। यह कहकर वह झोपड़ी के अंदर चली गई। अमीन भी गुस्से में उसके पीछे जाते हुए बोला, एक बार फिर से देखेंगे इस वाले पेज को।
इसे मैं आपको समझा देती हूँ। देखिए, इसमें क्या है? अचानक अमीन की नज़र रज़ाक पर पड़ी। रज़ाक किसे कह, रज़ाक कौन था? जो डाकू था। रज़ाक को पहचानते हुए उसे पकड़वाने के लिए अमीन को एक उपाय सूझा। वह तेज आवाज़ में चिल्लाया और अपनी पत्नी से झगड़ा करने लगा लोगों को दिखाने के लिए। उसका चिल्ला, चिल्लाना सुनकर गाँव वाले भी आ गए। झोपड़ी के सामने वह इकट्ठे हो गए। अब अमीन अपनी पत्नी से झगड़ते झगड़ते बाहर आ गया। लोगों को देखकर अमीन ऊँची आवाज़ में बोला, मेरी पत्नी को देखो, यह कितनी नासमझ है। इसके पिता ने एक संदूक भेजा है, उस पर ताला जड़ा है। उन्होंने खबर भेजी है कि अगर मैं यह संदूक सुल्तान के पास ले जाऊँ तो सुल्तान मुझे सो, सोने की सौ मोहरें देंगे, लेकिन मेरी पत्नी है कि मुझे यह संदूक सुल्तान के पास ले जाने ही नहीं देती। अमीन की पत्नी भी सबको सुनाते हुए बोली, मैं नासमझ नहीं हूँ, बल्कि मेरे पिता और पति नासमझ हैं। संदूक में केवल कागज़ का एक टुकड़ा है। भला आप लोग ही बताइए, कागज़ के एक टुकड़े के बदले में कोई सुल्तान सोने की मोहरें देगा? मैं अपने पति का सबके सामने मजाक बनते नहीं देख सकती। यह कहकर वह झोपड़ी के अंदर चली गई। अमीन भी उसके अमीन भी गुस्से में उसके पीछे जाते हुए बोला, क्या कहा उसकी पत्नी ने? उसकी पत्नी ने यह कहा कि मैं नासमझ नहीं हूँ, बल्कि मेरे पति और मेरे पिता नासमझ हैं। उस बॉक्स में क्या था? एक कागज़ का टुकड़ा था। एक कागज़ का टुकड़ा था, है ना? वो बोलती है, अगर यह कागज़ का टुकड़ा मेरे पति सुल्तान के पास लेकर जाएँगे तो क्या वह उन्हें सोने की सौ मोहरें देंगे? नहीं देंगे। उसकी पत्नी का ऐसा कथन था। लेकिन इससे मेरे पति की बेइज्जती होगी, इंसल्ट होगी, है ना? वह यह सोचने लगी। आगे वो अमीन बोला, मैं भी देखता हूँ कि तुम मुझे जाने से कैसे रोकती हो। किसने कहा यह? अमीन ने कहा। किससे? अपनी पत्नी से। उनकी बातें सुनकर सारे गाँव वाले ताला जड़े संदूक के बारे में बातें करने लगे। यह सब बातें लुटेरा रज्जाक भी छिपकर सुन रहा था। लुटेरे का क्या नाम था? रज्जाक। उसने सोचा, यदि उस संदूक को अमीन के घर से चुराकर सुल्तान के अमीन गाँव की पगडंडी से निकलकर महल की ओर जाने वाले रास्ते पर पहुँचा। रज्जाक भी उसका पीछा करने लगा। कुछ आगे जाने पर एक निर्जन स्थान देखकर, निर्जन यानी जहाँ पर कोई भी ना हो, सन्नाटा हो, सुनसान हो, जहाँ कोई लोग ना हो, ऐसे स्थान को बोलते हैं निर्जन स्थान। देखकर रज्जाक ने अमीन के सिर पर वार किया। ठीक है, वार किया तो वो है क्या हो गया होगा? बेहोश। उसने किस मकसद से वार किया था? उसने इस मकसद से वार किया था कि मैं इसके सिर पे वार करूँगा तो ये बेहोश हो जाएगा। अब इसका संदूक मैं छीन कर जब सुल्तान के पास लेकर जाऊँगा तो सुल्तान इसे देने की बजाय वह सोने की अशर्फियाँ मुझे दे देंगे, क्योंकि संदूक मैं उन तक पहुँचाऊँगा। फिर उन अशर्फियों का वह जो चाहें वो कर सकता था। उसने यह सोचकर रज्जाक के सिर पर वार किया। क्या बच्चों हमें ऐसा करना चाहिए किसी के साथ? क्या बच्चों हमें किसी के साथ ऐसा करना चाहिए? किसी का सामान छीनकर अपने लाभ के लिए दूसरे को नुकसान पहुंचाना चाहिए? हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। आगे पढ़ेंगे। अमीन बेहोश होकर गिर पड़ा। रज्जाक संदूक लेकर तेज कदमों से महल की ओर चल पड़ा। वह मन ही मन खुश हो रहा था कि सुल्तान उसे सौ सौ सोने की मोहरें देंगे। इसी बीच अमीन को होश आ गया। किसे होश आ गया? अमीन को। और वह भी तेज कदमों से सुल्तान के महल की ओर चल पड़ा। कौन? कौन चल पड़ा? अमीन। ठीक है। रज्जाक ने महल में पहुंचकर सुल्तान को संदूक भेंट किया। भेंट यानी उपहार में दिया। सुल्तान ने संदूक खुलवाकर उसमें रखे कागज़ के टुकड़े को उठाकर पढ़ा। उसमें लिखा था, हमारे माननीय सुल्तान, यह आदमी जो आपके पास लकड़ी का संदूक लेकर आया है कुख्यात लुटेरा है। कुख्यात माने जाना पहचाना, लुटेरा मीन्स लोगों को लूटने वाला, चोर, डकैत, रज्जाक है। सब इससे डरते हैं, इसलिए इसके विषय में कोई कुछ बता नहीं पाता। इसे आप पकड़ लीजिए, क्योंकि इससे लोग डरते थे कहीं ये हमें नुकसान ना पहुंचाए, हमें मार ना डाले, है ना, इसलिए लोग उससे डरते थे और उसकी आने की सूचना सुल्तान तक नहीं पहुँचा पाते थे। सुल्तान ने पत्र पढ़ते ही रज्जाक को बंदी बनाने का आदेश दिया। बंदी किसे कहते हैं?
बंदी यानी उसे कैद में कर लिया मतलब उसे कैद खाने में डाल दिया। आदेश दिया यानी हुक्म दिया, आज्ञा दी। उसी समय अमीन भी वहाँ पहुँच गया और उसने सुल्तान को बताया कि रज्जाक को पकड़वाने की यह योजना उसने और उसकी पत्नी ने मिलकर बनाई थी। योजना किसे कहते हैं? प्लान को, जो हम प्लानिंग करते हैं। यह सूचना यह सुनकर सुल्तान बहुत प्रसन्न हुए। प्रसन्न यानी खुश हुए। उन्होंने सौ सोने की मोहरों के साथ उसे और भी बहुत से इनाम दिए। उसे सौ सोने की मोहरें तो दी, उसके साथ साथ उसे और भी ज़्यादा इनाम दिए। अमीन खुश था कि अब उसका खेती करने का सपना पूरा हो जाएगा। क्यों? कैसे पूरा हो जाता? क्योंकि उसने जो किया था, वह उसके, उसको इनाम स्वरूप सौ सौ सोने की मोहरें मिली थी। अब उन मोहरों से वह क्या करता? ज़मीन खरीदता। ज़मीन कर, खरीद कर वह क्या करता? खेती करता। तो उसका क्या सपना था? अमीन का उसका यही सपना था कि उसकी अपनी ज़मीन हो जिस पर वह खेती कर सके। बच्चों, अमीन ने सही करा या रज्जाक ने सही करा? बताइए आप। अमीन ने सही करा क्योंकि उसने मेहनत का फल लेने का प्रयास किया, लेकिन रज्जाक ने दूसरे की मेहनत को पानी में मिलाकर उसे धोखा देकर वह मोहरें हासिल करने का सपना देखा। तो गलत कौन हुआ? गलत हुआ रज्जाक, है ना? हमें कभी भी दूसरे को नुकसान पहुंचाकर उसका लाभ नहीं उठाना चाहिए। कभी भी यह सपना नहीं देखना चाहिए कि हम दूसरे को धोखा देकर, नुकसान पहुंचाकर, दूसरे का माल हड़प कर अमीर बने, क्योंकि ऐसी अमीरी ज़्यादा देर तक नहीं टिकती। भगवान भी इस, उससे नाखुश होते हैं। हमें हमेशा अपने मेहनत की कमाई खानी चाहिए और एक नेक इंसान बनना चाहिए। ठीक है, एक बार से ये फिर से पढ़ लेंगे। अमीन बेहोश होकर गिर पड़ा। वह रज्जाक से संदूक लेकर तेज कदमों से महल की ओर चल पड़ा। वह मन ही मन खुश हो रहा था कि सुल्तान उसे सौ सोने की मोहरें देंगे। इसी बीच अमीन को होश आ गया और वह सुल्तान के पास पहुँच गया। रज्जाक ने महल में पहुंचकर सुल्तान को संदूक को भेंट किया। सुल्तान ने संदूक खुलवाकर उसमें रखे कागज़ के टुकड़े को उठाकर पढ़ा। उसमें लिखा था, हमारे माननीय सुल्तान, यह आदमी जो आपके पास लकड़ी का संदूक लेकर आया है, यह कुख्यात लुटेरा रज्जाक है। सब इससे डरते हैं, इसीलिए इसके विषय में कुछ नहीं बता पाते।
आप इसे पकड़ लें। सुल्तान ने पत्र पढ़ते ही रज्जाक को बंदी बनाने का आदेश दिया। उसी समय अमीन भी वहाँ आ पहुँचा। उसने सुल्तान को बताया, रज्जाक को पकड़वाने की यह योजना उसने और उसकी पत्नी ने मिलकर बनाई थी। यह सुनकर सुल्तान बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने सौ सोने की मोहरों के साथ उसे और भी बहुत से इनाम दिए। किसे दिए? अमीन को। अमीन खुश था कि अब उसका खेती करने का सपना पूरा हो जाएगा। और रज्जाक को क्या मिला? रज्जाक को जो उसने गलती की थी दूसरे को नुकसान पहुँचाने की, उससे वह संदूक छीनने की, तो इसीलिए उसे बंदी बना दिया। इसके अलावा भी उसने लोगों का, बहुत लोगों को नुकसान पहुँचाया था। अमीन के अलावा गाँव वालों का सामान लूटा था, उन्हें जान से मारा था, है ना, उनके घर में चोरी डकैती डाली थी, लोगों को नुकसान पहुँचाया था, इसी कारण उसे बंदी बना लिया। तो हमें हमेशा कैसे जीना चाहिए? सत्य पे, है ना। हमें हमेशा मेहनत की कमाई खानी चाहिए। हमें जो हम परिश्रम करके कमाते हैं उसे, उससे भगवान भी खुश होते हैं और वह पैसा हमारे पास टिकता भी है। लेकिन हमें कभी भी दूसरों को नुकसान पहुंचा करके कमाना नहीं चाहिए, है ना, बल्कि लोगों का भला करना चाहिए, उन्हें अच्छी राय देनी देनी चाहिए जिससे कि वह आगे बढ़ सकें और अपनी कमा सकें। ठीक है बच्चों, आशा है कि यह पाठ आपको समझ में अच्छे से आया होगा। इसमें अब तो इस पाठ से हमने क्या सीखा बताइए आप। इस पाठ से हमने यही सीखा कि अमीर सब बनना चाहते हैं और कोई औरों को धोखे में रखकर, जैसा कि रज्जाक ने किया, है ना, कोई दूसरों को डरा कर, यह भी रज्जाक ने करा, है ना, तो ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। धन्यवाद।